आज हम इस वीडियो में करेंगे Class 6th Hindi Manjari book का पाठ सत्रह, बादल चले गए वे। ये कविता है और कवि का नाम है त्रिलोचन जी। प्रस्तुत कविता में बादल के माध्यम से कवि ने हमारे जीवन की जो सुख और दुख की बातें होती हैं उसको बादलों से तुलना की है, यानी कि बादल आते हैं चले जाते हैं, वैसे ही हमारे जीवन के सुख दुख भी आते और जाते रहते हैं। तो चलिए हम कविता पढ़ते हैं, साथ ही साथ मैं संदर्भ सहित व्याख्या भी बताती चलूँगी और आपको अर्थ भी बता दूँगी। बना बनाकर चित्र सलोने यह सोना आकाश सजाया, राग दिखाया रंग दिखाया, क्षण क्षण छवि से चित्त चुराया, बादल चले गए वे। तो इसमें क्षण क्षण यानी पल पल और चित्त होता है मन। तो चलिए इसकी संदर्भ सहित व्याख्या पढ़ लेते हैं। संदर्भ, प्रस्तुत पंक्तियां हमारी पाठ्य पुस्तक मंजरी के बादल चले गए वे नामक कविता से ली गई हैं और इस कविता के रचयिता त्रिलोचन जी हैं। प्रसंग, प्रस्तुत कविता में बादलों के माध्यम से कवि ने सुख और दुख दोनों की बात कही है, क्योंकि जैसे हमारे जीवन में सुख और दुख आते हैं वैसे ही बादल भी आते हैं और चले जाते हैं। सुख भी जीवन में आता है और चला जाता है, यानी हमारे जीवन में अगर दुख ना हो तो सुख का कोई अस्तित्व नहीं है, हमें सुख का कोई अनुभव महसूस ही नहीं होगा। इसलिए जीवन में दुख और सुख का आना लगा रहता है, यही जीवन का क्रम होता है। व्याख्या, बादलों ने सुंदर रंग बिरंगे चित्र से खाली आकाश को सजा दिया है। आपने देखा होगा जब आकाश में बादल आते हैं तो अलग-अलग प्रकार के चित्र से बन जाते हैं, रंग बिरंगे। आकाश में मधुर संगीत हुआ और विभिन्न रंग दिखने लगे। आकाश में नई शोभा से, शोभा यानी सुंदरता से चित्त मोह लिया है। चित्त होता है मन। जब हम आसमान में रंग बिरंगे कुछ भी आकार देखते हैं, कुछ भी आकृतियां देखते हैं, तो हमें वो बहुत मोहित करती हैं, हमें वो बहुत अच्छी लगती हैं। लेकिन अब वे बादल चले गए हैं। आगे है, आसमान अब नीला नीला, एक रंग रस श्याम सजीला, धरती पीली हरी रसीली, शिशिर प्रभात सुमुज्ज्वल गीला, बादल चले गए वे। तो इसकी संदर्भ सहित व्याख्या इस प्रकार है।
इन पंक्तियों के संदर्भ और प्रसंग भी पूर्वता होंगे, जैसे कि पिछली पंक्तियों के थे। अब इसकी व्याख्या पढ़ लेते हैं। बादलों के चले जाने पर आकाश यानी आसमान जो है वो साफ नीला नीला स्वच्छ दिखाई दे रहा है। वह दूर दूर तक रसयुक्त श्यामल रंग से सजा हुआ था। धरती पीली, हरियाली युक्त और रसवंती हो रही थी, क्योंकि बादल बरस गए हैं और हरियाली हो गई है चारों तरफ। जाड़े के दिनों में प्रातःकाल ओस के कारण भीगा हुआ प्रकाशित नजर आ रहा है। अर्थात बादलों के बरसने के कारण ही धरती का सौंदर्य सबको आकर्षित कर पाता है और वो बादल चले गए हैं। यानी हमारे जीवन में जब कोई दुख आता है तभी हमें दुख के जाने के बाद सुख का अनुभव होता है। अगर दुख नहीं होगा तो सुख का कोई अस्तित्व नहीं होगा। इसीलिए हमारे जीवन में सुख और दुख आता और जाता रहता है। कुछ अंतिम पंक्तियां हैं। दो दिन दुख का, दो दिन सुख का, दुख सुख दोनों संगी जग में, कभी हास है कभी अश्रु हैं, जीवन नवल तरंगी जग में, बादल चले गए वे। दो दिन पाहुन जैसे रहकर। तो यहाँ पर जो सुख दुख हैं उनकी बात की गई है, यानी कभी तो हमारी ज़िंदगी में हंसी होती है, कभी आंसू होते हैं, अश्रु यानी आंसू। नवल तरंगी यानी जो नई लहरों से युक्त होता है, नई नई लहरें हमारे जीवन में आती हैं। तो चलिए इनकी भी संदर्भ सहित व्याख्या पढ़ लेते हैं। इन पंक्तियों का संदर्भ और प्रसंग भी पूर्वता ही होगा, जैसे कि पहले अभी हमने पढ़ा था वैसे ही। इसकी व्याख्या पढ़ लेते हैं। संसार में दो दिनों के लिए सुख और दो दिनों के लिए दुख होने का क्रम चलता रहता है। यानी हमारे जीवन में अगर सुख आता है तो उसके बाद दुख भी आता है, और अगर दुख आता है तो उसके बाद सुख भी आता है। तो ये क्रम हमारे जीवन में चलता रहता है और इसी को हम जीवन कहते हैं। वास्तव में सुख दुख दोनों का आपस में संयोग लगा ही रहता है। संसार में मनुष्य के जीवन में हंसी और आंसुओं की नई लहरें आती ही रहती हैं। बादल इस प्रकार आए थे जैसे दो दिनों के लिए मेहमान आते हैं और चले जाते हैं, यानी आसमान में बादल आते हैं और फिर वो बरस कर चले भी जाते हैं। तो यहाँ पर बादलों की तुलना मेहमान से की गई है, उन्हें मेहमान बताया गया है। और जीवन में भी सुख और दुख आते हैं और चले जाते हैं।
तो ये तो हो गई कविता की व्याख्या। आपको कैसी लगी ये मुझे ज़रूर बताइए। आपको इसके प्रश्न अभ्यास का वीडियो जल्द से जल्द मिल जाएगा। अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि आपको आने वाले वीडियोस के अपडेट्स मिलते रहें। मैं गरिमा आपके साथ आपके लिए वीडियोस लाती रहूँगी, लेकिन अगर आपको कोई अपने सुझाव देने हैं तो वो आप कमेंट सेक्शन में मुझे लिखकर बता सकते हैं। धन्यवाद।
पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।